नमस्कार, VKB NEWS की इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। कोरोना काल में दिन रात सेवाएं देने वाले राज्य सरकार के मेडिकल कॉलेज और अस्पतालों के 5000 से अधिक रेजिडेंट डॉक्टर्स आज शुक्रवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर रहेंगे। सरकार की ओर से शैक्षणिक फीस माफ न किए जाने पर रेजिडेंट डॉक्टरों ने हड़ताल पर जाने का निर्णय लिया है। तो दूसरी तरफ मुंबई एटीएस के हाथ बड़ी सफलता हाथ लगी है। उसने मुंबई के बांद्रा एरिया से एक संदिग्ध आतंकी को गिरफ्तार किया है। आतंकी की पहचान मोहम्मद इरफान रहमत अली शेख के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि पूर्व में गिरफ्तार हुए दो संदिग्धों का इरफान से संबंध था। इसके अलावा पुणे के कोथरूड पुलिस स्टेशन के पीएसआई रहते युवती को शादी का झांसा देकर उसके साथ दुष्कर्म करने के एक मामले में ट्रैफिक ब्रांच के पुलिस सब इंस्पेक्टर के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। आरोपी police sub inspector Praveen Nagesh Jarde फिलहाल ट्रैफिक ब्रांच येरवड़ा में नियुक्त है। उधर अनिल देशमुख से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने गृह विभाग के उप सचिव कैलाश गायकवाड़ से लंबी पूछताछ की। उनसे ये जानने की कोशिश की गई कि तबादलों की प्रक्रिया में उनकी क्या भूमिका है और क्या तबादलों और नियुक्ति के लिए उन्हें किसी और से कोई निर्देश दिए। बात राजनीति की करें तो महाविकास आघाड़ी के तीन दलों के गठजोड़ के बावजूद सोलापुर की पंढरपुर सीट पर जीत दर्ज करने के बाद भाजपा की नजर अब नांदेड़ के देगलुर सीट पर होने वाले उपचुनाव पर है। भाजपा इस उपचुनाव में उम्मीदवारी के लिए शिवसेना के पूर्व विधायक सुभाष साबने पर भी निगाहें बनाई हुई है। तो आइए प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों पर अब विस्तार से नजर डालते हैं।
कोरोना काल में दिन रात सेवाएं देने वाले राज्य सरकार के मेडिकल कॉलेजों और अस्पतालों के 5000 से अधिक रेजिडेंट डॉक्टर्स आज शुक्रवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर रहेंगे। सरकार की ओर से शैक्षणिक फीस माफ न किए जाने पर रेजिडेंट डॉक्टरों ने हड़ताल पर जाने का निर्णय लिया है। हालांकि सामूहिक अवकाश पर जाने के दौरान resident doctor Covid ward, emergency ward और आईसीयू वार्ड्स में अपनी सेवाएं देते रहेंगे। मरीजों को कोई परेशानी न हो इसलिए ओपीडी में अस्पताल के वरिष्ठ डॉक्टर्स अपनी सेवाएं देंगे। सेंट्रल मार्ट के उपाध्यक्ष प्रणव जाधव ने बताया, मार्ट से जुड़े तकरीबन 5200 से अधिक निवासी डॉक्टर आज शुक्रवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जा रहे हैं। महाराष्ट्र के सारे डॉक्टर डेढ़ साल से कोविड में सेवा दे रहे हैं और इसी वजह से उनका एकेडमिक नुकसान हुआ था। उन्हें सिखाने वाले टीचर भी कोविड में काम कर रहे थे। हमने दो मीटिंग रखी थी राज्य के मेडिकल शिक्षा मंत्री के साथ। वह हमारी कई मांगों के पूरा होने पर आश्वासन दिया था, लेकिन कोई पॉजिटिव आउटकम नहीं आया। सेंट्रल मार्ट के अध्यक्ष डॉक्टर ज्ञानेश्वर डोबले ने बताया कि बार-बार पत्र दिए जाने के बाद भी सरकार फीस माफी के अपने आश्वासन को पूरा नहीं कर रही है।
मुंबई एटीएस के हाथ बड़ी सफलता लगी है। उसने मुंबई के बांद्रा एरिया से एक संदिग्ध आतंकी को गिरफ्तार किया है। आतंकी की पहचान मोहम्मद इरफान रहमत अली शेख के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि पूर्व में गिरफ्तार हुए दो संदिग्धों का इरफान से संबंध था। सूत्रों के अनुसार ये सभी लोग देश को दहलाने की साजिश कर रहे थे। कई स्थानों की रेकी भी कर चुके थे। जानकारी के अनुसार मुंबई एटीएस ने खुफिया इनपुट के आधार पर एक संदिग्ध आतंकी को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आतंकी इरफान को मुंबई की अदालत में पेश किया गया, जहां से उसे 4 अक्टूबर तक एटीएस की रिमांड मिल गई है। एटीएस को मिले खुफिया इनपुट के अनुसार ये सभी आतंकी देश में बम धमाके की साजिश रच रहे थे। इरफान के पास से मोबाइल फोन और कुछ संदिग्ध दस्तावेज बरामद हुए हैं। इरफान को पाकिस्तान समर्थित आतंकी मॉड्यूल के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया है। एटीएस सूत्रों के मुताबिक इरफान से कई महत्वपूर्ण जानकारियां मिल सकती है। इसके आधार पर आगे की कार्रवाई में और आसानी होगी। पुणे के कोथरूड पुलिस स्टेशन के पीएसआई रहते युवती को शादी का झांसा देकर उसके साथ दुष्कर्म करने के एक मामले में ट्रैफिक ब्रांच के पुलिस सब इंस्पेक्टर के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। आरोपी police sub inspector Praveen Nagesh Jarde फिलहाल ट्रैफिक ब्रांच येरवड़ा में नियुक्त है। इस मामले में 25 वर्षीय युवती ने कोथरूड पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई है। शिकायत के अनुसार प्रवीण जर्दे जब कोथरूड पुलिस स्टेशन में तैनात था तो उसने मई 2018 में युवती को शादी करने का झांसा दिया। इसके बाद उसके साथ कई स्थानों पर दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। युवती के अनुसार गंधर्व लॉज भूगांव और द वन सोसाइटी भूगांव में उसने शारीरिक संबंध बनाया। युवती ब्यूटिशियन का काम करती है। जब युवती ने शादी के लिए दबाव डाला तो वह बिफर उठा। धमकी भरे शब्दों में कहा, मैं पुलिस अधिकारी हूँ, तुम्हें टुकड़े टुकड़े करके खत्म कर दूंगा। कोई मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता है, सब मैनेज भी कर लूंगा। इसके बाद उसने शादी करने से साफ इनकार कर दिया। उसने युवती के साथ गाली गलौज कर मारपीट भी की और जान से मारने की धमकी देकर चला गया। आखिरकार युवती पुलिस स्टेशन पहुंची और शिकायत दर्ज कराई। महिला सहायक पुलिस इंस्पेक्टर पाटिल मामले की जांच कर रही है। अनिल देशमुख से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने गृह विभाग के उपसचिव कैलाश गायकवाड़ से लंबी पूछताछ की। उनसे यह जानने की कोशिश की गई कि तबादलों की प्रक्रिया में उनकी क्या भूमिका है और क्या तबादलों और नियुक्तियों के लिए उन्हें किसी और ने कोई निर्देश दिए। साथ ही ईडी अधिकारियों ने समझने की कोशिश की गृह विभाग में तबादले कैसे किए जाते हैं, वरिष्ठ अधिकारियों और मंत्रियों की इसमें क्या भूमिका होती है, अंतिम सूची कैसे तैयार की जाती है। गायकवाड़ प्रबंधन की जिम्मेदारी संभालते हैं और पुलिस अधिकारियों के तबादले और नियुक्तियों से जुड़े आदेशों पर अक्सर उनके ही हस्ताक्षर होते हैं। इसी सिलसिले में ईडी ने गायकवाड़ से पूछताछ की। बता दें कि ईडी पूर्व मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त परमबीर सिंह द्वारा देशमुख पर लगाए गए हर महीने 100 करोड़ रुपए की वसूली के आरोपों के मामले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही है। मुंबई के बार रेस्टोरेंट से वसूली के साथ पुलिस और परिवहन विभाग में तबादलों के लिए पैसे लिए जाने के आरोपों की भी जांच की जा रही है। इस मामले में देशमुख और राज्य के परिवहन मंत्री अनिल परब ईडी की जांच के घेरे में है।
महाविकास आघाड़ी के तीन दलों के गठजोड़ के बावजूद सोलापुर की पंढरपुर सीट पर जीत दर्ज करने के बाद भाजपा की नजर अब नांदेड़ के देगलुर सीट पर होने वाले उपचुनाव पर है। भाजपा इस उपचुनाव में उम्मीदवारी के लिए शिवसेना के पूर्व विधायक सुभाष साबने पर भी निगाहें बनाई हुई है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने दावा किया कि उपचुनाव में 12 नेता उम्मीदवारी के लिए इच्छुक है। 4 अक्टूबर को नांदेड़ में आयोजित चुनावी सभा में देगलुर सीट के लिए उम्मीदवार की घोषणा की जाएगी। गौरतलब है कि साल 2019 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस उम्मीदवार राव साहब अंतापुरकर ने इस सीट से शिवसेना भाजपा गठबंधन के उम्मीदवार साब, साबने को 22,433 वोट के अंतर से हराया था। अंतापुरकर के निधन से रिक्त हुई इस सीट पर उपचुनाव 30 अक्टूबर को होगा। उपचुनाव में महाविकास आघाड़ी की ओर से कांग्रेस अंतापुरकर के बेटे को उम्मीदवारी दे सकती है। शिवसेना नेता साबने भी उपचुनाव में उम्मीदवारी के लिए आघाड़ी पर दबाव बनाए हुए है। पालघर जिला परिषद उपचुनाव में भाजपा और मनसे के बीच गठबंधन के सवाल पर पाटिल ने कहा कि स्थानीय निकायों के चुनाव में गठबंधन के लिए पार्टी का बंधन नहीं होता है। पालघर जिला परिषद उपचुनाव में दोनों दलों के बीच गठबंधन हुआ है और इसका मतलब नहीं है कि पूरे राज्य में गठजोड़ होगा।
दुनिया में बज रहे भारत के डंके से पड़ोसी देश परेशान हैं, इसीलिए वे भारत को परेशान करने के लिए कुछ न कुछ खुराफात करते रहते हैं। पड़ोसी देश चीन की चाल इनमें से एक है। भारत ने कहा कि चीन के भड़काऊ व्यवहार यथास्थिति को एकतरफा तरीके से बदलने की कोशिश के चलते पूर्वी लद्दाख में एलएसी से लगते इलाकों में शांति भंग हुई है। मजेदार खबर यह है कि देश के कानून मंत्री किरण रिजिजू का एक डांस वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। कानून मंत्री का ये डांस वीडियो देखकर खुद पीएम मोदी भी उनकी तारीफ करने से खुद को रोक नहीं पाए। उन्होंने रिजिजू के डांस की खूब तारीफ की। इसके अलावा आज शुक्रवार से नए महीने की शुरुआत के साथ ही बैंक से लेकर रोजमर्रा से जुड़े कई नियम बदल गए हैं। कई बैंकों के चेकबुक, ऑटो डेबिट भुगतान, एलपीजी सिलेंडर के दाम और पेंशन से जुड़े नियम समेत कई मुख्य हैं जो आपकी जेब पर असर डालेंगे। कोरोना संक्रमण को देखते हुए दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने सार्वजनिक स्थानों, ग्राउंड, मंदिर और घाटों पर छठ पूजा आयोजित करने पर पाबंदी लगा दी है। उसका मानना है कि भीड़ रिस्क का कारण बन सकती है। बात पंजाब की करें तो वहां कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के इस्तीफे को लेकर मामले में सुलह के लिए उनकी चरणजीत सिंह चन्नी के साथ लंबी बैठक हुई। इस बैठक में दोनों नेताओं में सुलह का फॉर्मूला बना। इसके बावजूद सिद्धू के इस्तीफे पर अभी संशय बना हुआ है। उनके इस्तीफे पर सोनिया गांधी फैसला करेगी। देश की इन पांच बड़ी खबरों पर आइए अब विस्तार से नजर डालते हैं। भारत ने एलएसी पर गतिरोध को लेकर चीन पर एक बार फिर झूठ बोलने का आरोप लगाते हुए निशाना साधा है। भारत ने कहा कि चीन के भड़काऊ व्यवहार यथास्थिति को एकतरफा तरीके से बदलने की कोशिश के चलते पूर्वी लद्दाख में एलएसी से लगते इलाकों में शांति भंग हुई है। भारत ने कहा कि चीन सीमावर्ती इलाकों में लगातार सैनिकों और सैन्य साजो सामान की तैनाती कर रहा है।
इसी प्रतिक्रिया में भारतीय सशस्त्र बलों को एलएसी पर उचित जवाबी तैनाती करनी पड़ी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि हमें उम्मीद है कि चीनी पक्ष पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास शेष मुद्दों के शीघ्र समाधान की दिशा में काम करेगा, साथ ही पूरी तरह से द्विपक्षीय समझौतों और प्रोटोकॉल का पालन करेगा। चीन ने हाल ही में आरोप लगाया है कि दोनों देशों के बीच तनाव का मूल्य कारण नई दिल्ली द्वारा आगे बढ़ने की नीति का अनुसरण करना और चीनी क्षेत्र पर अवैध रूप से अतिक्रमण करना है। इसके जवाब में भारत की प्रतिक्रिया आई है। बागची ने कहा है कि भारत ने कुछ दिन पहले ही अपनी स्थिति स्पष्ट कर दी थी, साथ ही ऐसे बयानों को खारिज कर दिया जिनका कोई आधार नहीं है। बागची ने कहा कि चीनी पक्ष की ओर से बड़ी संख्या में सैनिकों के जमावाड़े और यथास्थिति को बदलने के एक तरफा प्रयास के परिणाम स्वरूप पूर्वी लद्दाख में एलएसी पर शांति प्रभावित हुई। देश के कानून मंत्री किरण रिजिजू का डांस वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। कानून मंत्री का ये डांस वीडियो देखकर खुद प्रधानमंत्री मोदी भी उनकी तारीफ करने से नहीं रोक पाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कानून मंत्री किरण रिजिजू के डांस की तारीफ की है। कानून मंत्री ने अरुणाचल प्रदेश के एक गांव में लोगों के साथ डांस करते हुए खुद का एक वीडियो पोस्ट किया था। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि हमारे कानून मंत्री किरण रिजिजू भी अच्छे डांसर हैं। अरुणाचल प्रदेश की जीवंत और गौरवशाली संस्कृति को देखकर अच्छा लगा। पीएम मोदी ने किरण रिजिजू का वीडियो रिट्वीट किया है और इसी पर यह कैप्शन है। इस वीडियो को काफी पसंद किया जा रहा है और लाखों लोग देख चुके हैं। दरअसल केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने एक ट्वीट में विवेकानंद केंद्र विद्यालय परियोजनाओं की निगरानी के लिए काजलंग गांव की अपनी यात्रा का एक वीडियो पोस्ट किया था। लोगों के साथ अपने नृत्य के वीडियो को पोस्ट करते हुए अरुणाचल प्रदेश के सांसद ने कहा था कि ये पारंपरिक आमोद प्रमोद सजोलंग के लोगों का है। जब भी गांव में कोई मेहमान आता है तो यही वातावरण होता है। लोकगीत व नृत्य अरुणाचल प्रदेश के हर समुदाय की सुगंध है। आज शुक्रवार से नए महीने की शुरुआत के साथ ही बैंक से लेकर रोजमर्रा से जुड़े कई नियम बदल गए हैं, जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है। कई बैंकों के चेकबुक, ऑटो डेबिट भुगतान, एलपीजी सिलेंडर के दाम और पेंशन से जुड़े नियम समेत कई मुख्य हैं जो आपकी जेब पर असर डालेंगे। अब देश के सभी बुजुर्ग पेंशन भोगी जिनकी उम्र 80 वर्ष या उससे अधिक है, तो वे देश के सभी प्रधान कार्यालयों के जीवन प्रमाण केंद्र में डिजिटल जीवन प्रमाण केंद्र पत्र जमा कर सकते हैं। इसके लिए 30 नवंबर तक का समय भी दिया गया है। 1 अक्टूबर से Oriental Bank of Commerce, United Bank of India और इलाहाबाद बैंक के पुराने चेकबुक काम नहीं करेंगे। इन बैंकों का विलय दूसरे बैंकों में किया जा चुका है। आज से ही आपके क्रेडिट डेबिट कार्ड से होने वाले ऑटो भुगतान का नया नियम लागू किया गया है, जिसके तहत बिना ग्राहक की जानकारी दिए बैंक आपके खाते से पैसा नहीं काट सकेंगे। इसके अलावा नए नियम के मुताबिक asset under management mutual fund house में काम करने वाले जूनियर कर्मचारियों पर लागू होगा। साथ ही आज 1 अक्टूबर से रसोई गैस सिलेंडर की कीमतों में बदलाव होगा। घरेलू एलपीजी और वाणिज्यिक सिलेंडर की नई कीमतें हर महीने की पहली तारीख को तय की जाती है।
कोरोना वायरस का खतरा पूरी तरह टला नहीं है। विशेषज्ञों ने तीसरी लहर की आशंका जताई है और उसकी अवधि भी करीब है। हालांकि दो एक प्रदेशों को छोड़ दे तो स्थिति पूरी तरह नियंत्रण में नजर आ रही है। फिर भी सरकारें सतर्कता बरतने की अपील कर रही है। अगर राजधानी दिल्ली की बात करें तो वहां अभी कोरोना के नए मामले देखे रहे हैं। पिछले 24 घंटों में कोरोना के 41 नए मामले सामने आए हैं। वहीं 22 लोग ठीक भी हुए हैं। अच्छी बात यह है कि पिछले कई दिनों से दिल्ली में किसी भी कोरोना मरीज की मौत नहीं हुई है, लेकिन सरकार कोई जोखिम उठाना नहीं चाहती है। कोरोना संक्रमण के मद्देनजर सार्वजनिक जगहों पर छठ पूजा आयोजित करने पर रोक लगा दी गई है। दिल्ली आपदा प्रबंधन प्राधिकरण ने इससे संबंधित औपचारिक आदेश जारी कर दिया है। आदेश में सार्वजनिक स्थानों, ग्राउंड, मंदिर और घाटों पर छठ पूजा आयोजित करने पर पाबंदी लगाई गई है। लोगों से घर में ही रहकर पूजा करने की अपील की गई है। इसके अलावा त्योहारी सीजन में मेले, फूड स्टॉल, झूला, रैली, जुलूस आदि की भी अनुमति नहीं होगी। ये आदेश 15 नवंबर तक लागू रहेंगे। दिल्ली में रामलीला आयोजन को लेकर भी आदेश जारी किए गए हैं। रामलीला आयोजन के लिए कड़ी शर्तें रखी गई हैं। पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के इस्तीफे को लेकर मामले में सुलह के लिए उनकी चरणजीत सिंह चन्नी के साथ लंबी बैठक हुई। इस बैठक में दोनों नेताओं में सुलह का फॉर्मूला बना। इसके बावजूद सिद्धू के इस्तीफे पर अभी संशय बना हुआ है। उनके इस्तीफे पर सोनिया गांधी फैसला करेगी। एडवोकेट जनरल एपीएस देओल और डीजीपी इकबालप्रीत सिंह सहोता की नियुक्ति को लेकर मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के बीच चल रहे विवाद को खत्म करने के लिए मैराथन बैठक चली। कोटकपुरा गोलीकांड में आरोपित पूर्व डीजीपी सुमेध सिंह सैनी के वकील होने के कारण नवजोत सिंह सिद्धू नहीं चाहते कि देओल को एडवोकेट जनरल बनाया जाए। फॉर्मूला ये निकाला गया कि बेअदबी वो कोटकपुरा गोलीकांड के मामले में एजी के अधिकार क्षेत्र से बाहर निकालकर स्पेशल प्रोसिक्यूटर लगाया जाए, परंतु सिद्धू नहीं माने तो इस मामले को हाईकमान पर छोड़ दिया गया। इसी बीच सिद्धू ने अपना इस्तीफा वापस नहीं लिया है। सूत्रों का कहना है कि फिलहाल वह प्रदेश अध्यक्ष बने रहेंगे, क्योंकि सिद्धू ने सोनिया गांधी को इस्तीफा भेजा है, इसलिए इस्तीफा रद्द करने का फैसला पार्टी हाईकमान पर छोड़ दिया गया है।
पाकिस्तान का असली चेहरा फिर सामने आया है। पेशावर में यूनानी हकीम सरदार सतनाम सिंह खालसा को अज्ञात हमलावरों ने गोली मार दी। याद रहे, हाल ही में आयोजित संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र के दौरान भारत की ओर से फर्स्ट सेक्रेटरी स्नेहा दुबे ने इस तरह के मुद्दे पर जवाब देते हुए कहा था कि पाकिस्तान में हिंदुओं, ईसाइयों, सिख और पारसी समुदाय को भी हिंसा का सामना करना पड़ता आ रहा है। अब इसकी पुष्टि भी हो गई है। पुलिस को बेवकूफ बनाने की खबर टर्की से है। वहां के इनेगोल शहर में नशे में धुत एक व्यक्ति ने पुलिस को घंटों परेशान किया। वह पुलिस के साथ खुद को ही जंगल में ढूंढता रहा। जब उसका नाम पुकारा गया तो भेद खुला। एक और भेद खुला है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के 21 कर्मचारियों ने कांगो में महिलाओं और नाबालिग लड़कियों को हवस का शिकार बनाया था। एक स्वतंत्र जांच में ये बात सामने आई है कि अफ्रीकी देश में 2018 से 2020 के दौरान इन वारदातों को अंजाम दिया गया। कर्मचारी इबोला महामारी से लड़ने के लिए कांगो गए थे, तभी उन्होंने कई महिलाओं और लड़कियों का यौन उत्पीड़न किया। इसके अलावा हांगकांग में अब बिना सहमति के यदि किसी महिलाओं के स्कर्ट से नीचे की तस्वीर ली या उसे शेयर किया गया तो उसे जेल जाना होगा।
एक कानून पास कर अपस्कर्टिंग यानी बिना सहमति के महिलाओं के स्कर्ट के नीचे की तस्वीर या वीडियो बनाने या शेयर करने को अपराध बना दिया गया है। इसी बीच आतंकवाद को लेकर पाकिस्तान के खिलाफ में भारत की मुखरता का असर दिख रहा है। आतंकवादियों को सुरक्षित पनाह देने को लेकर पाकिस्तान अब अमेरिका की रडार पर आ गया है। अमेरिका को अब धीरे-धीरे यकीन होने लगा है कि पाकिस्तान ही आतंकियों का असली आका है। दुनिया को हैरान करने वाली इन पांच बड़ी खबरों पर अब विस्तार से नजर डालते हैं।
भारत पर अंतर्राष्ट्रीय मंच से कीचड़ उछालने की कोशिश में लगी पाकिस्तान में अल्पसंख्यक समुदायों के खिलाफ जारी हिंसा का एक और दर्दनाक उदाहरण पेशावर में देखा गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक पेशावर में यूनानी हकीम सरदार सतनाम सिंह खालसा को अज्ञात हमलावरों ने गोली मार दी। पुलिस के मुताबिक उन्हें चार गोलियां मारी गई, जिससे मौके पर ही उनकी मौत हो गई। हमलावर घटना को अंजाम देने के बाद मौके से फरार होने में सफल रहे। स्थानीय मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सिंह हसन दल के रहने वाले थे और शहर में धर्मांतर दवाखाना चलाते थे। पुलिस की एक टीम मौके पर पहुंची और तलाश करने की कोशिश भी की, लेकिन कुछ हाथ नहीं लगा। सिंह पर आतंकी हमले की संभावना की जांच भी की जा रही है। याद रहे, हाल ही में आयोजित संयुक्त राष्ट्र महासभा के छिहत्तरवें सत्र के दौरान भारत की ओर से फर्स्ट सेक्रेटरी स्नेहा दुबे ने इसी तरह के मुद्दे पर जवाब देते हुए कहा था कि पाकिस्तान में हिंदुओं, ईसाइयों, सिख और पारसी समुदायों को भी हिंसा का सामना करना पड़ता रहा है। पाकिस्तान के अल्पसंख्यक सिख, हिंदू और क्रिश्चियन लगातार डर के माहौल में जी रहे हैं और राज्य प्रायोजित आतंकवाद के जरिए अपने अधिकारों को कुचला जा रहा है। असहमति की आवाज़ को रोज दबाया जा रहा है, लोगों को गायब किया जा रहा है। एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग सामान्य है। उपरोक्त घटना से इसकी पुष्टि भी हुई है। टर्की के इनेगोल शहर में नशे में धुत व्यक्ति ने पुलिस को घंटों परेशान किया। वह पुलिस के साथ खुद को ही जंगलों में ढूंढता रहा। दरअसल हुआ ऐसा कि टर्की के उत्तर पश्चिमी प्रांत बरसा के इनगोल शहर का रहने वाला बेहान मुटलू नामक शख्स जंगल में दोस्तों के साथ शराब पी रहा था। इसी दौरान वह जंगल में भटक गया। शख्स की पत्नी ने उससे संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन उसका फोन नहीं लगा। कुछ घंटों इंतजार के बाद पत्नी ने पुलिस को सूचना करना उचित समझा। इसके बाद पुलिस शख्स की तलाश में जुट गई। शख्स को तलाश करते करते पुलिस जंगल में पहुंची। इस दौरान वहां बचाव कर्मियों को कुछ लोगों का एक ग्रुप मिला। पुलिस ने इस ग्रुप में शामिल लोगों से पूछताछ की तो वो ग्रुप भी पुलिस के साथ लापता शख्स की तलाश में जुट गया। गजब की बात यह है कि पुलिस जिस शख्स को ढूंढ रही थी वह खुद इस ग्रुप में शामिल था और खुद को ही ढूंढवा रहा था। जैसे ही पुलिस ने बेहान मुटलो को ढूंढते ढूंढते उसका नाम पुकारा, बचाव कर्मियों के साथ साथ चल रहा शख्स बोल उठा, मैं यहाँ हूँ। फिर क्या था, सबके सब सन्न रह गए। पुलिसकर्मी एक दूसरे की शक्ल देखने लगे कि इतनी देर से क्या बेवकूफ़ी कर रहे थे। जिस शख्स को वो ढूंढ रहे थे वो उनके साथ ही कब से टहल रहा है और खुद को ढूंढवा रहा है।
विश्व स्वास्थ्य संगठन के 21 कर्मचारियों ने कांगो में महिलाओं और नाबालिग लड़कियों को हवस का शिकार बनाया था। एक स्वतंत्र जांच में यह बात सामने आई है कि अफ्रीकी देश में 2018 से 2020 के दौरान इन वारदातों को अंजाम दिया गया। कर्मचारी इबोला महामारी से लड़ने के लिए कांगो गए थे, तभी उन्होंने कई महिलाओं और लड़कियों का यौन उत्पीड़न किया। रिपोर्ट के अनुसार स्वतंत्र कमेटी की जांच में कर्मचारियों पर लगे आरोपों की पुष्टि होने के बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन के प्रमुख टेड्रोस एडनम घेब्रेयसस ने घटना पर दुख जताया है। टेड्रोस ने कहा कि गुनाह करने वालों को सजा दिलाना उनकी प्राथमिकता में सबसे ऊपर है। जांच टीम ने यह भी पाया कि हॉस्पिटल में भर्ती महिलाओं के साथ भी यौन हिंसा की गई थी। करीब तिरासी ऐसे लोगों का पता चला जिन्होंने इबोला महामारी के दौरान महिलाओं का यौन शोषण किया था और इनमें से 21 विश्व स्वास्थ्य संगठन के कर्मचारी थे। प्रभावितों की मदद करने गए ये कर्मचारी महिलाओं की ड्रिंक में नशीली चीजें मिलाने के बाद उन्हें अपना हवस का शिकार बनाते थे। कुछ महिलाओं का कहना है कि नौकरी के वादे के नाम पर उनका यौन शोषण किया गया। पीड़ित महिलाओं ने यह भी बताया कि यौन हमले के दौरान आरोपी कंट्रासेप्शन का इस्तेमाल नहीं करते थे और बाद में अबॉर्शन के लिए दबाव बनाते थे। हांगकांग में अब बिना सहमति के यदि किसी ने महिलाओं के स्कर्ट से नीचे की तस्वीर ली या उसे शेयर किया तो उसे जेल जाना होगा। एक कानून पास कर अपस्कर्टिंग यानी बिना सहमति के महिलाओं के स्कर्ट के नीचे की तस्वीर या वीडियो बनाने या शेयर करने को अपराध बना दिया है। इंटरनेट पर ऐसी तस्वीरों और वीडियो बहुतायत में शेयर किए जाते हैं, जो बाजारों में, दुकानों में या अन्य सार्वजनिक स्थानों पर गुपचुप तरीके से बनाई जाती है। हांगकांग की लेजिस्लेटिव काउंसिल ने नए कानून के जरिए इस तरह की गतिविधियों को अपराध की श्रेणी में डाल दिया है। इस कानून में सिर्फ सार्वजनिक ही नहीं, निजी स्थानों पर भी इस तरह की तस्वीरें लेने या रिकॉर्डिंग बनाने को अपराध की श्रेणी में रखा गया है। तस्वीरें लेने वाले और शेयर करने वाले दोनों को ही अपराधी माना जाएगा। नए नियमों में वायरिज्म यानी छिपकर किसी की अंतरंग पलों को देखना या रिकॉर्ड करना, ऐसी गतिविधि से मिली तस्वीरों या वीडियो शेयर करना और यौनेच्छा से प्रेरित होकर किसी व्यक्ति के प्राइवेट पार्ट्स की तस्वीरें अथवा वीडियो लेना शामिल है। यदि कोई व्यक्ति दो या उससे अधिक अपराध में दोषी पाया जाता है तो उसका नाम सेक्स ऑफेंडर्स रजिस्टर में दर्ज किया जा सकता है। कई सामाजिक कार्यकर्ताओं ने नए कानून का स्वागत किया है। आतंकवाद को लेकर पाकिस्तान के खिलाफ में भारत की मुखरता का असर अब होता दिख रहा है। आतंकवादियों को सुरक्षित पनाह देने को लेकर पाकिस्तान अब अमेरिका के रडार पर आ गया है। अमेरिका को अब धीरे-धीरे यकीन होने लगा है कि पाकिस्तान ही आतंकियों का असली आका है। पेंटागन ने कहा है कि अमेरिका लंबे समय से अफगानिस्तान के सीमावर्ती इलाकों में आतंकवादियों के पनाहगाहों को लेकर पाकिस्तान के साथ अपनी चिंताओं को लेकर बहुत ईमानदार रहा है और उसकी ये चिंताएं आज भी है। पेंटागन के प्रेस सचिव जॉन किर्बी ने कहा कि पाकिस्तान को आतंकवाद के संबंध में अपनी समानता और जिम्मेदारियों को बनाए रखना याद रखना चाहिए। पाकिस्तान को लेकर अमेरिका का यह स्टैंड इसलिए भी अहम है क्योंकि बीते दिनों प्रधानमंत्री मोदी जब अमेरिका दौरे पर गए थे तब कमला हैरिस और जो बाइडेन ने भी आतंकवाद का मुद्दा उठाया था और पाकिस्तान का नाम आया था।
प्रधानमंत्री मोदी संग मुलाकात के दौरान अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने आतंकवाद का मुद्दा भी उठाया था। उन्होंने स्पष्ट कहा था कि पाकिस्तान की धरती पर कई आतंकी संगठन सक्रिय है। उन्होंने पाकिस्तान को कहा है कि वह इन आतंकी संगठन पर एक्शन ले, जिससे अमेरिका और भारत की सुरक्षा पर इसका कोई असर ना पड़े।
तो आज की इस खास पेशकश में आप इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKB NEWS के साथ। नमस्कार।